हेलो गाइस, मेरा नाम है वैभव और आप देख रहे हैं Technical Spot. गाइस आज की वीडियो में Unboxing करने जा रहे हैं boat storm smart watch की, जो कि मैंने बाय करी है फ्लिपकार्ट से और काफी कमाल के फीचर के साथ यहाँ पे स्मार्ट वॉच आती है, लाइक SpO2 और ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग, और उससे भी ज्यादा कमाल की है इसकी Pricing, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो आज की वीडियो में करने वाले हैं इसकी Unboxing, देखते हैं क्या इसकी Pricing है, क्या क्या आपको फीचर देखने को मिलते हैं इसी स्मार्ट वॉच के अंदर। तो इस वीडियो को बिना स्किप करे शुरू से अंत तक देखते रहिए।
Against the world, we're the perfect team. You're my dream, and I just want it.
सबसे पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। और बाकी अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वो भी जल्दी से जल्दी कर दीजिए। तो डायरेक्टली करते हैं इसकी Unboxing. तो सबसे पहले फ्लिपकार्ट के रिटेल पैक को यहाँ पे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो इसे मैंने पहले से यहाँ पे ओपन कर रखा है। तो इस टाइप की पैकेजिंग में आपको यहाँ पे फ्लिपकार्ट का बॉक्स देखने को मिलता है। इसके अंदर हमारे स्मार्ट वॉच का बॉक्स ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसे रख देते हैं साइड में। और सबसे पहले यहाँ पे बॉक्स की बात करें तो इस टाइप का आपको बॉक्स देखने को मिलता है। ऊपर की साइड यहाँ पे आपको बोट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पे लिखा है वॉच स्टॉर्म। यहाँ पे आपको एक पिक्चर देखने को मिल जाती है हमारी स्मार्ट वॉच की। और बाकी नीचे की साइड इसके कुछ यहाँ पे की फंक्शन लिखे हैं, लाइक यहाँ पे five A T M water assistant है। इसके अंदर आपको कॉल एंड टेक्स्ट नोटिफिकेशन का अलर्ट आपको देखने को मिल जाता है। मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड के साथ यहाँ पे वॉच आती है और इसके, इसके अंदर आपको वुमेन के लिए मेंस्ट्रुएशन साइकिल ट्रैकर भी देखने को मिल जाता है। बाकी राइट साइड में यहाँ पे इसके कुछ अदर फीचर्स लिखे हैं, लाइक सेडेंटरी यहाँ पे अलर्ट आपको देखने को मिल जाता है, कैलोरीज और स्टेप्स और डिस्टेंस ट्रैकर आपको देखने को मिल जाता है। और इसकी जो कंपेटिबिलिटी की बात करें वो यहाँ पे iOS Android दोनों के साथ है, तो आप आसानी से इसे आईफोन और एंड्रॉयड में यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको फाइंड my phone का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। 1.3 इंच की फुल टच डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, जो कि 2.5D curve display है। और मल्टीपल वॉच फेसेस आपको देखने को मिल जाते हैं और म्यूजिक कंट्रोल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और बाकी बैक साइड में इसकी यहाँ पे एम आर पी मेंशन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्स थाउजेंड रुपीज़, लेकिन इसकी एक्चुअल एम आर पी ये नहीं है जो इसकी एक्चुअल प्राइस है। और इसके लेफ्ट साइड की बात करें, यहाँ पे कुछ और हेल्थ के फंक्शन लिखे हैं, लाइक स्लीप मॉनिटरिंग और हार्ट रेट मॉनिटर और ब्लड ऑक्सीजन लेवल मॉनिटर यानी कि SpO2। तो काफ़ी कमाल के फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं, चाहे हम बात करें एक्टिविटी की और यहाँ पे स्पोर्ट्स की और यहाँ पे हेल्थ की। तो फंक्शन तो काफ़ी कमाल के, आप डायरेक्टली इस बॉक्स को कर लेते हैं अनबॉक्स। तो बॉक्स को ओपन करने के लिए सबसे पहले इसकी जो सील है उसको हम यहाँ पे ब्रेक कर लेते हैं कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे ब्रेक हो चुकी है। और उसके बाद यहाँ पे बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। तो देखते हैं हमें क्या क्या अंदर Box Contents देखने को मिलते हैं। तो बाकी बॉक्स यहाँ पे खाली हो चुका है, इसे रख देते हैं साइड में। सबसे पहले यहाँ पे हमें वॉच देखने को मिल जाती है इस पैकेज के अंदर, तो इसे रख देते हैं साइड में। और अदर Box Contents की बात करें, सबसे पहले हमें यहाँ पे USB magnetic charging cable देखने को मिल जाती है।
तो इस टाइप की यहाँ पे आपको मैग्नेटिक केबल देखने को मिलती है हमारी वॉच को चार्ज करने के लिए। बाकी यहाँ पे आपको एक स्टिकर देखने को मिलता है कुछ इस तरीके का, जो आप कहीं भी स्टिक कर सकते हैं। साथ में हमें एक यूज़र मैनुअल देखने को मिलती है, इसके अंदर काफ़ी सारी डिटेल्स हैं और बाकी इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सिंपल है। साथ में हमें एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है, तो वन ईयर की वारंटी के साथ ये वॉच आती है। तो यहाँ पे आप पढ़ के वारंटी वगैरह को क्लेम कर सकते हैं काफ़ी आसानी से। उसके बाद यहाँ पे एक और हमें मैनुअल देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर बोट के काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पे मेंशन है, तो हमें साथ में भी देखने को मिल जाती है और काफ़ी सारी चीज़ें इसके ऊपर लिखी हुई है जो भी यहाँ पे बोट्स के अदर प्रोडक्ट्स हैं। और इसी के साइड में हमें कुछ Box Contents देखने को मिलता है। बाकी अब बताते हैं हमारी मेन वॉच पर। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं वॉच को बाहर निकाल लेता हूँ इसके केस से और इसे रख देता हूँ साइड में और यहाँ से इसको कर देता हूँ अनटाई कुछ इस तरीके से। और उसके ऊपर यहाँ पे हमें एक स्टिकर देखने को मिल जाता है, इसे हम हटा देते हैं। तो इस टाइप की हमें यहाँ पे वॉच देखने को मिलती है। बाकी इसके लुक और डिज़ाइन की बात करें, सबसे पहले फ्रंट में आपको 1.3 इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि 2.5D curve display है। और बाकी इसके यहाँ साइड में आपको यहाँ पे एक सिंगल बटन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी सारी एक्टिविटी परफॉर्म करता है। लाइक इसे आप प्रेस करेंगे तो स्क्रीन वेक ऑन और वेक ऑफ हो जाएगी। साथ में अगर आप कोई एक्टिविटी कर रहे हैं तो इसे आप होल्ड करके रखेंगे तो जो एक्टिविटी है वो यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। तो सिंगल आपको मल्टी फंक्शन यहाँ पे बटन देखने को मिलता है। इसके स्ट्रैप की बात करें, इसके साथ आपको स्टॉर्म स्ट्रैप देखने को मिलता है, जो कि बोट फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अलग से सेल करता है। तो बाकी काफ़ी सारे कलर्स में स्ट्रैप आता है, तो इसे आप अलग से बाय कर सकते हैं बोट की वेबसाइट पे पाँच सौ रुपये का। और टीपीयू बिल्ड के साथ यहाँ पे आता है। और क्वालिटी की बात करें, काफ़ी कंफर्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा टाइट नहीं है, सॉफ्ट यहाँ पे आपको क्वालिटी देखने को मिलती है और क्वालिटी भी अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक यहाँ पे चल जाएगा। और बाकी अलग अलग डिज़ाइन में आप इसे बाय कर सकते हैं। और इसके बैक साइड की बात करें, इसके अंदर आपको बोट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। फ्रंट में यहाँ पे कोई भी ब्रांडिंग नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पे जो इसका स्ट्रैप है इसके ऊपर ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और बैक साइड में ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। पीछे की साइड यहाँ पे काफ़ी सारे सेंसर हैं जो कि काफ़ी सारी चीज़ों को मेजर करने के काम आते हैं, like S P O two, B P M और हार्ट रेट मॉनिटरिंग। ऊपर की साइड यहाँ पे आपको पिन देखने को मिल जाते हैं जो कि चार्जर से कनेक्ट हो जाएगी, लाइक जिस इस तरीके से। तो यहाँ पे चार्ज इस तरीके से आप इसे चार्ज कर सकते हैं। और बाकी इसकी Battery की बात करें, इसके अंदर आपको 210 एम एच की Battery देखने को मिलती है और जो इसका Battery बैकअप है वो बोट क्लेम करता है आठ से दस दिन का है और जो Charging टाइम है वो है ढाई घंटे का। तो बाकी यहाँ पे ऐप की जो एक्चुअल यूजेज है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फ्लक्चुएट होता रहेगा। बाकी बोट क्लेम करता है, मैंने अभी तक इसे टेस्ट नहीं करा है। कनेक्टिविटी की बात करें, इसके अंदर आपको ब्लूटूथ वर्जन 4.2 देखने को मिलता है, जो कि I think यहाँ पे ब्लूटूथ वर्जन 5.0 होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ये भी आराम से वर्क कर जाएगा। तो यहाँ पे ये था यहाँ पे इस वॉच का ओवरव्यू और लुक। अब इसे यहाँ पे बूट करके और कनेक्ट करके देखते हैं हमारे स्मार्टफोन एप्लीकेशन से।
ओके गाइस, तो हमने हमारे स्मार्ट वॉच को बूट भी कर लिया और उसका जो स्मार्टफोन का एप्लीकेशन है उसके साथ पेयर भी कर लिया। जो एप्लीकेशन है वो है यहाँ पे बोट प्रो गियर, जो कि एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के लिए अवेलेबल है। और जो इसको पेयरिंग का प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। आपको सीधा यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन करके जो इसका नाम आएगा उस पर आपको टैप करना है और आपको बेसिक डिटेल लानी है, लाइक आपका नाम और एज वगैरह। उसके बाद यहाँ पे आसानी से जो वॉच है वो पेयर हो जाएगी। तो पेयर करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो बाकी मैं इसका यूआई वगैरह आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, यहाँ पे आपको टाइमिंग और यहाँ पे जो Battery वगैरह वो आपको देखने को मिल जाएगी। इस टाइप का आपको वॉच फेस मिलेगा और जैसे ही यहाँ पे आप लेफ्ट की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको चार फंक्शन देखने को मिलेंगे। जो सबसे पहला फंक्शन है वो है यहाँ पे लिफ्ट रिस्ट का। लाइक अगर आप इसे ऑन करते हैं, जैसे इसकी यहाँ पे जो स्क्रीन है वो ऑफ हो जाएगी। तो जैसे आप अपने हाथ को यहाँ पे ऊपर की तरफ लिफ्ट करेंगे तो यहाँ पे जो स्क्रीन है वो ऑन हो जाएगी। काफ़ी यूजफुल फीचर है, इसे आप ऑन रह सकते हैं हमेशा के लिए। और उसके बराबर में यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक हार्ट रेट मॉनिटर देखने को मिल जाता है, इसे यहाँ पे आप ऑन कर सकते हैं। नीचे की साइड यहाँ पे आपको डी एन डी का ऑप्शन मिल जाएगा, इसकी इसे आप रात में इनेबल कर सकते हैं तो वाइब्रेशन वगैरह नहीं होगी वॉच की अगर आपके फ़ोन में कोई भी मैसेज आता है। राइट साइड में आपको फाइंड my phone का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जैसे इस पर मैं टैप करूँगा यहाँ पे जो फ़ोन है वो रिंग हो जाएगा। तो फिलहाल ये फंक्शन मोबाइल से ऑफ है। तो काफ़ी सारे फंक्शन यहाँ पे मोबाइल से कंट्रोल होते हैं और यहाँ पे काफ़ी फंक्शन हमारी वॉच से कंट्रोल होते हैं। तो बाकी इसे आप ऑन कर सकते हैं मोबाइल की मदद से। और बाकी इसे अगर आप यहाँ पे स्वाइप अप करेंगे तो आपको जो भी नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। अभी मेरा यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आई है तो यहाँ पे सारी नोटिफिकेशन आ जाएगी। और Accuracy काफ़ी कमाल की इसे मैंने टेस्ट करा था, एक भी नोटिफिकेशन मेरी मिस नहीं होती। और इसे यहाँ पे आप स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पे जितने भी आप स्टेप चले हैं वो शो हो जाएंगे। नीचे की साइड जितने किलोमीटर आप ट्रैवल करें हैं उसके नीचे यहाँ पे कितनी कैलोरीज आपने बर्न करी है और यहाँ पे आपके पूरा जो वीक है उसका टोटल यहाँ पे आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मेन मेन्यू पे दोबारा आ गए हैं। राइट साइड में आपको काफ़ी सारे फंक्शन मिलते हैं, लाइक यहाँ पे स्पोर्ट्स का फंक्शन है जिसमें काफ़ी सारे मोड हैं, ये आप देख सकते हैं। काफ़ी कमाल का यहाँ पे यूआई है, जो कि इंटरफेस है वो काफ़ी कमाल का है। साइड में आपको हार्ट रेट का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको एस पी टू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कोविड के नाइन, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे नेसेसरी है। तो इसे यहाँ पे आप अपनी एस पी टू वगैरह चेक कर सकते हैं। साइड में यहाँ पे आपको ब्लड प्रेशर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसे आप मेज़र कर सकते हैं। और यहाँ पे सेंसर यहाँ पे ऑन हो जाएंगे जैसे ही आप कोई भी मेजरमेंट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको रिलैक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लाइक इसे आप अगर ऑन करेंगे तो यहाँ पे इसमें आपको क्विकली दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ऑक्सीजन आपको लेनी है और छोड़नी है, इनहेल और एक्सहेल का ऑप्शन दिख जाएगा, जो कि मेडिटेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप कोई भी एक्टिविटी को कैंसिल कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको अलार्म देखने को मिल जाएगा, जो कि आप मोबाइल के एप्लीकेशन से यहाँ पे सेट कर सकते हैं, आप डायरेक्ट नहीं लगा सकते। म्यूजिक कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे टाइमर भी आपको शो हो जाएगा। यहाँ पे आप टाइमर और स्टॉप वॉच दोनों यूज़ कर सकते हैं। और स्पोर्ट्स रिकॉर्ड में यहाँ पे आप पूरी अपनी एक्टिविटी देख सकते हैं, जो भी आपने पूरे दिन में परफॉर्म करी है।
तो अभी फिलहाल मैंने अभी तक कोई नहीं किया, वो यहाँ पे शो नहीं हो रही। और सबसे बेकार जिस बात ने मेरे को यहाँ पे डिसअपॉइंट करा है वो है यहाँ पे डायल। अगर आप डायल पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ तीन चार वॉच फेसेस देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार बात है। मतलब वॉच पे यहाँ पे आप बॉक्स पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे मल्टीपल वॉच फेसेस हैं, लेकिन वो यहाँ पे अपडेट के बाद आएंगे, ओ टी अपडेट के बाद। लेकिन यहाँ पे मेरे ख्याल से पहले आने चाहिए क्योंकि वॉच फेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी स्मार्ट वॉच के लिए। तो एक चीज़ डिसअपॉइंट करते हैं कि इसमें आपको चार वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। उसके नीचे आपको सेटिंग में ब्राइटनेस मिल जाती है जो कि थ्री लेवल तक जाती है, लाइक ये अभी वन पे है, टू पे और थ्री पे। अबाउट में आप इसका वर्जन वगैरह देख सकते हैं। तो यही कुछ फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। बाकी थोड़ा सा लुक मैं इसका एप्लीकेशन का भी दिखा देता हूँ, इस टाइप का एप्लीकेशन है। तो यहाँ से आप काफ़ी सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे आप अगर जाएंगे डिवाइस पे तो यहाँ पे आप कॉल अलर्ट को ऑन कर सकते हैं, एसएमएस को, डायल सेटिंग वगैरह भी वर्क नहीं करता, अपडेट के बाद वर्क करेगा। और बाकी म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं, heart rate detection, wake gesture, तो काफ़ी सारे आपको फंक्शन देखने को मिल जाएंगे। मोर पे जाके यहाँ पे आप और चीज़ें भी कंट्रोल कर सकते हैं। लाइक फाइंड my phone को मैंने ऑन कर दिया तो जो फंक्शन पहले वर्क नहीं कर रहा था अभी मैं दिखा देता हूँ एक बार आपको शॉर्ट में। तो हमारा जो फ़ोन है वो रिंग करना स्टार्ट हो चुका है। तो ये कुछ हमें फंक्शन देखने को मिलते हैं हमारे स्मार्ट वॉच पे। और जो एप्लीकेशन है वो थोड़ा मेरे ख्याल से यहाँ पे भी अनडेवलप्ड है, काफ़ी और फंक्शन जो यहाँ पे वॉच है वो परफॉर्म कर सकती है, कैपेबल है, लेकिन अभी वो अपडेट के बाद हमें देखने को मिलेंगे। तो बाकी यहाँ पे जो वॉच है काफ़ी अच्छी इस तरीके से यहाँ पे रिस्पॉन्स करती है। और Accuracy और यहाँ पे क्या जो मेरा मेन कंक्लूजन है उसके बारे में आगे बात कर लेते हैं।
तो गाइस ये थी यहाँ पे इस स्मार्ट वॉच की Unboxing. अब बात करते हैं इसकी Pricing, Accuracy और मेरे ओपिनियन के बारे में कि क्या यहाँ पे आपको इस वॉच को बाय करना चाहिए या फिर नहीं। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इसकी Pricing से। तो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ इसकी फ्लिपकार्ट पे Pricing है, लेकिन इनिशियल लॉन्च के टाइम पे इसकी जो Pricing है वो टू थाउजेंड रुपीज़ थी। और लास्ट की दो जो यहाँ पे सेल थी इस वॉच की उसमें सेम Pricing थी यहाँ पे, लेकिन हो सकता है जो इसकी नेक्स्ट सेल है उसमें थोड़ी प्राइस है वो पाँच सौ रुपये बढ़ जाए। तो आगे भी देखना बाकी रहेगा कि कैसे इसकी Pricing निकल के आती है आगे, लेकिन अभी फिलहाल इसकी Pricing टू थाउजेंड रुपीज़ है। और यहाँ पे काफ़ी कमाल की Pricing है। तो इस Pricing में आपको यहाँ पे स्मार्ट बैंड्स वगैरह देखने को मिलते हैं, लेकिन इस Pricing में यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉच देखने को मिल रही है। बाकी अब बात करते हैं यहाँ पे Accuracy की। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है, कॉल है, जो उसके अलर्ट है, उसकी Accuracy काफ़ी कमाल की है। यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन मेरी मिस नहीं होती। जो नोटिफिकेशन और जो कॉल फ़ोन पे आती है वो यहाँ पे एक्यूरेटली यहाँ पे बता देता है। और स्टेप्स और यहाँ पे जो स्पोर्ट्स मोड है वो भी अच्छे से यहाँ पे ट्रैक करता है, उसकी Accuracy भी काफ़ी कमाल की निकल के आती है। लेकिन अगर यहाँ पे हम बात करें हेल्थ की Accuracy की, जो जिसमें जो भी आपको फंक्शन मिलते हैं like S P O two, heart rate monitoring और जो भी यहाँ पे काफ़ी सारे हेल्थ के फंक्शंस हैं, उसकी Accuracy की बात करें वो यहाँ पे एग्जैक्ट निकल के नहीं आती, लेकिन आपको एक आइडिया हो जाएगा कि जो भी आपका रिजल्ट है वो किसके बीच में यहाँ पे निकल के आता है, तो आपको एक आइडिया हो जाएगा, लेकिन एग्जैक्ट रिजल्ट हेल्थ के मामले में निकल के नहीं आता।
तो ये थी यहाँ पे Accuracy की बात। अब बात करते हैं मेरे ओपिनियन की कि क्या यहाँ पे आपको इस वॉच को बाय करना चाहिए या फिर नहीं। तो एज पर जो इसकी Pricing है, काफ़ी कमाल के फीचर के साथ यहाँ पे वॉच आती है। मतलब कोई भी ब्रांड यहाँ पे इस Pricing में आपको ये सेम फीचर नहीं दे रहा, जो यहाँ पे दे भी रहे हैं उसकी Pricing ज़्यादा है, थोड़े एडिशनल फीचर भी आपको दे रहे हैं साथ में। लेकिन इस Pricing में यहाँ पे बेस्ट वॉच निकल के आती है, कोई भी मुझे प्रॉब्लम वगैरह नहीं लगी इस वॉच में। बाकी इसका वन वीक रिव्यू भी आपको जल्दी चैनल पे मिलेगा। और बाकी इसमें जो मुझे को प्रॉब्लम लगी वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सबसे पहली है इसकी ब्राइटनेस की प्रॉब्लम, यानी कि जब इसे मैं इंडोर में यूज़ करता हूँ तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जैसे इसे मैं आउटडोर में यूज़ करता हूँ सनलाइट में तो थोड़ी सी मेरे को डिफिकल्टी आती है टाइम वगैरह देखने के लिए, तो ब्राइटनेस इसकी थोड़ी सी कम है तीन लेवल पे होने के बाद भी। तो वो एक मेजर इशू क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है बाहर। सेकंड प्रॉब्लम है इसकी वॉच फेसेस के अंदर आपको सिर्फ चार वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। मतलब बोट का कहना है कि आगे से अपडेट कर देंगे, लेकिन मेरे ख्याल से ये चीज़ यहाँ पे लॉन्च होने से पहले ही होनी चाहिए, बिकॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे वॉच फेसेस किसी भी स्मार्ट वॉच के लिए। तो एक दिक्कत है, मतलब सिर्फ चार वॉच फेसेस आपको देखने को मिलते हैं। तीसरा इसका जो एप्लीकेशन है वो थोड़ा सा अनडेवलप्ड है, मतलब काफ़ी सारे फंक्शन उसमें दे रखे हैं, लेकिन जो वर्क करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम वर्क करते हैं यहाँ पे फंक्शंस। तो वो थोड़े से इंप्रूव होते तो हो सकता है कि यहाँ पे हमें कुछ अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल भी हैं। तो हो सकता है यहाँ पे अपडेट के बाद हमें काफ़ी चीज़ें इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट में मिले, लेकिन फिलहाल यहाँ पे सिनेरियो ये निकल के आता है, तीन मेरे को प्रॉब्लम लगी इस स्मार्ट वॉच में। बाकी से मैं एक हफ्ता यूज़ करूँगा, उसका जो रिव्यू दूंगा उसमें आपको पूरा कंक्लूजन क्लियर हो जाएगा। तो बस यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो भी इस वीडियो को कर दीजिए लाइक। बाकी ऐसे इंटरेस्टिंग और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब, साइड में बेल आइकन को भी दबा देना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, और अब तो आप मेरे से WhatsApp पे भी पूछ सकते हैं।